नमस्कार, आप देख रहे हैं जनमत की पुकार।
एक बड़ी सफलता में उत्तरी जिले दिल्ली के एंटी नारकोटिक्स सेल ने एक अच्छी तरह से समन्वित ऑपरेशन में दो कुख्यात अंतर्राज्यीय दवा आपूर्तिकर्ताओं को पकड़ा और बड़ी मात्रा में प्रतिबंधित दवाएं जब्त की। सटीक खुफिया जानकारी पर कार्रवाई करते हुए एसआई विजयपाल के नेतृत्व में टीम ने दिल्ली यूनिवर्सिटी के रोड पर ओवरहेड टैंक के पास एक रणनीतिक छापेमारी की, जहां संदिग्ध सफीउल्लाह और रंजन सिंह को नशीली दवाओं के आदान प्रदान के लिए मिलने की उम्मीद थी। टीम ने दोपहर लगभग बारह बजकर पचपन मिनट पर दोनों व्यक्तियों को सफलतापूर्वक काबू कर लिया और उनकी गिरफ्तारी सुनिश्चित कर ली। उपस्थिति में गहन तलाशी ली गई। Prashant Chaudhary, ACP sub division Sarai Rohilla, Delhi ने खुलासा किया कि आरोपियों के पास कुल 600 ग्राम हेरोइन स्मैक थी, जिसमें सफीउल्लाह के पास 320 ग्राम और रंजन सिंह के पास से 280 ग्राम हेरोइन स्मैक मिली। पूछताछ के दौरान अट्ठावन साल के गांव के दुकानदार सफीउल्लाह ने बिहार के रहने वाले अनिल सिंह और एक डॉक्टर के निर्देशन में दवा आपूर्ति में अपनी संलिप्तता कबूल की। रंजन सिंह उम्र 45 वर्ष और एक किसान ने दिल्ली और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के विभिन्न हिस्सों में प्रतिबंधित दवाएं वितरित करने के लिए सफीउल्लाह के साथ सहयोग करने की बात स्वीकार की। आरोपियों पर एनडीपीएस अधिनियम की संबंधित धाराओं के तहत आरोप लगाए गए हैं और पूरे मादक पदार्थों की तस्करी सिंडिकेट का खुलासा करने और आगे की वसूली करने के लिए जांच जारी है। पुलिस उपायुक्त सागर सिंह कलसी ने नशीली दवाओं से संबंधित अपराधों से निपटने और समुदाय की सुरक्षा सुनिश्चित करने में एंटी नारकोटिक्स सेल के समर्पित प्रयासों की सराहना की। टीम पूरे उत्तरी जिले में सड़क अपराध, डकैती और ऑटो चोरी में शामिल अन्य वांछित अपराधियों को पकड़ने के लिए अथक प्रयास कर रही है। यह सफल ऑपरेशन मादक पदार्थों की तस्करी के खिलाफ लड़ाई में एक महत्वपूर्ण कदम है, जो क्षेत्र में अवैध नशीली दवाओं की गतिविधियों पर अंकुश लगाने के लिए दिल्ली पुलिस की प्रतिबद्धता को दर्शाता है।
अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ। नमस्कार।